When the time came for me to tell him what brought me to Darchen, when the time came for me to tell him what brought me to Darchen, जब समय आया मेरे बताने का कि मैं डार्चन क्यों आया हूँ, his eyes lit up, उसकी आंखें चमक गईं। लाइट से बना lit, L I G H T, to light, light मतलब होता है हल्का, लाइट मतलब होता है रोशनी, और टू लाइट मतलब रोशनी करना। देखिए लाइट का अर्थ होता है हल्का, लाइट का अर्थ होता है रोशनी, एंड टू लाइट मतलब रोशनी करना। लाइट लिट लिट, चमकना, रोशनी करना, चमकना। तो यहाँ पर लिट का क्या हुआ? His I lit up. जैसे ही राइटर ने बताया नॉर्बू को कि मैं भी परिक्रमा के लिए आया हूँ, उसकी आंखें चमक गईं। जब नॉर्बू ने बताया था कि मैं डर, मैं आ, कोरा के लिए आया हूँ, तो राइटर जो है वो खुशी से उछल पड़े थे। और जब अब जब इनके बताने की बारी आई राइटर के, and when writer tells Norbu that I have also come for Kora, Norbu was absolutely happy, उसकी आंखों में चमक आ गई। When the time came for me to tell what brought me here, his eyes lit up. We could be a team. हम लोग अब एक दल के रूप में जा सकते हैं। दोनों ही खोज रहे थे ना आखिर किसी को जो उनका साथ दे सके। अकेले जाना खतरे से खाली नहीं था। अब यहाँ दोनों मिल गए तो उन्होंने कहा नॉर्बू ने कि हम दोनों एक साथ चलते हैं। He said excitedly, बड़े उत्साह से उसने कहा अब हम दोनों एक साथ जाएंगे। Two academics who have escaped from library, और उसने कहा कि दो पढ़ने वाले लोग, हम और आप, वे लोग जो लाइब्रेरी से भाग गए हैं। Escaped from library, two academics, ऐसा कहते हुए उसने व्यंग्य किया, हम दोनों विद्वान जो लाइब्रेरी से निकल आए हैं, अब खुद ही जाएंगे वहाँ देखने के लिए। और उसके बाद कहता है perhaps my positive thinking strategy was working after all. यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज देना चाहता है राइटर आपको, हमको, सबको। राइटर सेज, यहाँ पर मुझे लगा कि मेरा जो सकारात्मक सोच का जो मैंने आ, एक निर्णय लिया है कि हमेशा मैं सकारात्मक सोचूं, लगा मुझे पहली बार कि सकारात्मक सोच में पावर है।
निराश में नहीं हुआ, लगातार पॉजिटिव सोचता रहा और कभी थोड़ी सी निराशा आती थी तो अपने को राहत देता था डिफेंस में बस, लेकिन पॉजिटिव सोच रखा। इसी का परिणाम था कि मुझे नॉर्बू मिल गया, इसी का परिणाम था मुझे अंग्रेजी बोलने वाला आदमी यहाँ मिल गया, शायद इसी का परिणाम था कि आ, वो आदमी मिल गया जो स्वयं भी कोरा के लिए जा रहा था। It is all because of positive thinking. So he wants to give a message to you dear friends, the readers, that be positive. हमेशा सकारात्मक सोचिए। माय पॉजिटिव थिंकिंग स्ट्रैटेजी माने योजना। मेरी अब यहाँ पर मुझे लगने लगा कि मेरे जो सकारात्मक सोच की जो योजना थी वो यहाँ पे काम आ रही थी। फाइनली वो काम करने लगी, working at all. My initial relief at meeting Norbu, relief माने राहत, टू रिलीव माने छोड़ना, रिलीव माने राहत देना। तो to my relief, R E L I E F, to my relief, initial relief, प्रारंभिक राहत। कैसी राहत? नॉर्बू को मिलने से जो शुरू में जो एकदम राहत मिली, दिमाग हल्का हुआ, तनाव खत्म हुआ, चिंता कम हुई। Who was also staying in the guest house, और नॉर्बू भी गेस्ट हाउस में ही रह रहा था, तो और राहत मिली। Was tempered by the realization that he was almost as ill-equipped as I was for the pilgrimage. Temper होना मतलब क्या होता है? थोड़ा सा ठंडा हो जाना। टेम्पर होना मतलब गिरावट आना, उत्साह में कमी आ जाना। His initial enthusiasm got tempered. प्रारंभिक उत्साह जो था उस पर ठंडा पानी फेर दिया किसी ने, उसे कहते हैं टेम्पर करना। और टेम्पर करना मतलब छेड़छाड़ भी करना। Don't tamper with my writing, do not tamper with my signature, मेरे हस्ताक्षर के साथ छेड़खानी मत करो। टेम्परिंग करना मतलब छेड़छाड़ी करना, कुछ गड़बड़ करना। यहाँ पर ऑथर से शुरू में जो उत्साह था, जो राहत मिली नॉर्बू के बारे में जान के, जो बहुत हल्का लगा, वो कुछ देर बाद वो सारा उत्साह थोड़ा सा उतरता नजर आया। क्यों? क्योंकि हमारे पास भी उस कठिन यात्रा के लिए कोई ज़्यादा सामान नहीं था और नॉर्बू के पास भी कुछ नहीं था। नहीं तो मैं अभी तक सोच रहा था कि शायद Norbu has enough equipments for the pilgrimage.
I was tempered by the realization that he was almost as ill equipped. To equip मतलब के साथ होना। I am not equipped with enough knowledge, मैं इस मामले में पर्याप्त ज्ञान नहीं रखता। तो यहाँ पर tempered with, I was tempered by the realization that he was almost as ill equipped as I was for the pilgrimage. ठंडा हो जाना, शांत होना, टेम्पर हो गया, T E M P E R, T E M P E R note करेंगे। और वो है टेम्पर, किसी चीज़ को टेम्पर करना मतलब आ, किसी चीज़ में गड़बड़ी करना, हस्ताक्षर को टेम्पर करना, छेड़छाड़ी कर देना। और ये है टेम्पर। टेम्पर्ड, हमारा जो उत्साह था वो ठंडा पड़ गया। किस बात से? जब ये मालूम हुआ कि नॉर्बू के पास भी इतनी कठिन जोखिम भरी यात्रा के लिए कोई विशेष सामान नहीं है। मेरे पास तो वैसे ही नहीं था। मैं सोच रहा था कि शायद उसके पास सामान होगा, लेकिन पता लगा वो भी नहीं रखा है। He kept telling me how fat he was and how hard it was going to be. वो मुझे बताने लगा लगातार कि वो कितना मोटा था और and how hard it was, और आगे कितनी कठिन यात्रा है। Very high up he kept reminding. वो बोला बहुत ऊंचा जाना पड़ेगा। रिमाइंड कराने लगा लगातार, बार बार याद दिलाने लगा। हर बार बोलता था तो बोलते बोलते फिर बताता था बहुत चढ़ाई है, बहुत ऊंचा जाना है। So tiresome to walk, tiresome मतलब थकानदायक, टू टायर माने थका देना, याद रखेंगे। यहाँ पे टायर की स्पेलिंग क्या है? टी आई आर ई। और जो कार का टायर, स्कूटर का टायर है, उसकी स्पेलिंग होती है T Y R E. To tire माने थका देना, टू बी टायर्ड मतलब थक जाना। I am tired मतलब मैं थक गया। एंड you tired मी, तुमने मुझे थका दिया। दोनों में अंतर है, थका देना और थक जाना में दोनों में अंतर है। तो यहाँ पर आप देखें तो उसने कहा वेरी टायरसम टू वॉक, बहुत थकान डाल, थकानदायक चलना, मतलब चलना भी पड़ेगा और वो भी पहाड़ों पर, ऊंचाई पर। ही वॉजंट रियली एक प्रैक्टिसिंग बुद्धिस्ट। उसकी बात से साफ लगा कि वो ऐसा बुद्धिस्ट नहीं है जो, आ, जो, जो बुद्ध धर्म का पक्का अनुयायी जैसा नहीं है वो। ठीक है, धर्म पर उसका बुद्धिज़्म है, लेकिन एक पक्का बुद्धिस्ट धर्म का अनुयायी जैसा उसका व्यवहार नहीं लग रहा था। It transpired, ऐसा लगा। ट्रांसपायर्ड मतलब महसूस होना। But he had enthusiasm and he was of course a Tibetan, लेकिन उसमें उत्साह था। ये कौन बोल रहा है? ऑथर बोल रहा है।
कि उसकी बातचीत से लग रहा था वो बुद्धिज़्म का उतना पक्का कठोर अनुयायी नहीं है। वैसे तो बुद्धिस्ट धर्म का है, लेकिन उतना कठोर अनुयायी नहीं है। टिबेटन तो है कम से कम, वहाँ जाने का उत्साह तो है, तो चलता है यदि उसके पास कुछ सामान ना हो पिलग्रिमेज के लिए जो ज़रूरी सामान है तो भी चलेगा। He was of course a Tibetan. Tibetan होने का फ़ायदा क्या था? कोई लोकल आदमी तो था जो वहाँ की भाषा समझता हो, वहाँ के लोगों के साथ बात कर सकता हो, ज़रूरत पड़ने पर दिक्कत में काम आ सकता हो। ये बहुत बड़ी बात थी। तो ऑथर से at least he was a Tibetan, इससे बड़ी बात क्या चाहिए? At least he had great enthusiasm, उसमें बहुत उत्साह तो था। तो ठीक है, यदि कुछ सामान नहीं था, पैराफर्नेलिया नहीं था उसके पास, चलता है। Although I had originally envisaged making the trek in the company of devout believers. Although माने यद्यपि, ट्रैक मतलब पदयात्रा, पहाड़ियों पर, पगडंडियों पर जो यात्रा होती है उसे ट्रैकिंग कहते हैं, जो आपको हम सबको करना चाहिए समय समय पर, हर माह जितना हो सके एक दिन की ट्रैकिंग करना चाहिए। जब आप ट्रैकिंग करते हैं तो आसपास के लोगों को देखते हैं, पर्यावरण को देखते हैं, जानवरों को देखते हैं, जंगल झाड़ियों को देखते हैं, उससे बहुत कुछ सीखने को मिलता है। इसीलिए लोग ट्रैकिंग करते हैं बड़े शहरों में। तो यहाँ although I originally envisaged, envisage करना मतलब कल्पना करना, ओरिजिनली, ओरिजिनली मतलब मूल रूप से, यद्यपि मूल रूप से मेरी, मेरी ये सोच थी कि मैं ट्रैकिंग करूँगा तो डिवाउट बिलीवर्स के साथ, डिवाउट मतलब जो लोग पक्के बुद्ध धर्म के अनुयायी थे उनके साथ मैं ट्रैकिंग करूँगा, ऐसा मैं सोच के आया था। डिवाउट मतलब पक्के। He is a devout follower of his chemistry teacher. वो अपने केमिस्ट्री टीचर का पक्का अनुयायी है, उनके खिलाफ कुछ बात नहीं सुनना पसंद करेगा, उनके, उनके हमेशा पूरी आदर के साथ बात करेगा। He is a devout supporter of this party, devout supporter of X party. So devout मतलब पक्का। तो यहाँ पे मैं सोच के आया था कि मैं जो बुद्धिस्ट धर्म के पक्के अनुयायी हैं उनके साथ ही ट्रैकिंग करूँगा। कहाँ के लिए? कैलाश के लिए। On reflection I decided that perhaps Norbu would turn out to be the ideal companion. On reflection. लेकिन लेकिन दोबारा सोचने पर मैंने सोचा कि परहैप्स शायद नॉर्बू जो है वो सबसे आदर्श सहयोगी रहेगा। शुरू में तो मेरा initially I had thought that I should travel और I should do trekking with pakka followers of Buddhism, but now with Norbu here I felt that Norbu is the best person who can be my company. I thought Norbu will be the best person who can give me company because he knew English. He was a Tibetan. He had enthusiasm. He had studied quite a lot on the literature, on the, on the topic. And so Norbu would turn out to be the ideal companion. Ideal matlab adarsh, sarvotkrisht. He suggested we hire some yak. याक क्या होता है? याक वहाँ का एक जानवर है जो ठंडे पहाड़ी इलाकों में पाए जाते हैं। ये एक तरीके से जंगली भैंस जैसे दिखते हैं याक। बड़े विशालकाय जानवर, बड़े भारी भरकम जानवर, बाल रहते हैं इनके बहुत से और डार्क कलर के रहते हैं और वैसे शांत प्रिय हैं। They easily walk on the trek up to the mountain. मौसम की मार से भी इनको कुछ नहीं होता, ये लोग वहीं के रहने के आदी हैं। तो we decided, he suggested, उसने सुझाव दिया that we hire some yak. Hire मतलब किराए पे लेना। हम कुछ याक किराए पे लेंगे जिसमें हम अपना सामान ढोएंगे। याक पर हम अपना सामान रख देंगे, which I interpreted as good sign. To interpret मतलब अंदाज लगाना, महसूस करना, अंदाज लगाना। तो मैंने अंदाज लगाया, मैं समझ गया कि ये अच्छी, अच्छी बात है। And he had no intention of prostrating himself all round the mountain. और उसका कोई इरादा नहीं थी, he had no intention prostrating himself all round the mountain. उसका कोई इरादा नहीं था कि वो लगातार साष्टांग दंडवत करता रहेगा पूरी यात्रा के दौरान। प्रोस्ट्रेट करना मतलब पूरा ऐसा झुक के लेट जाना। धार्मिक यात्रा तो वैसी होती है, प्रोस्ट्रेट करते हुए। तो यहाँ पे उसका कोई इरादा नहीं। Prostrating himself all round the mountain, I could make out that he is a Buddhist but not a devout Buddhist. He is not a pakka Buddhist who, who is a very strong follower of Buddhism. He can adjust. And so I was happy. And the moment he said, we'll carry luggage on yak, we'll hire yak and we'll go walking, I could understand he is not very, very serious about following the religious practice of prostrating, etc. Not possible, he cried. उन्होंने कहा, अरे ये संभव ही नहीं है, क्राइड माने चिल्लाया। Not possible, ये संभव ही नहीं है। Collapsing across the table in hysterical laughter. Collapsing across the table, collapse करना मतलब गिर जाना। टेबल के उस पार गिर गया, चिल्लाते हुए, अरे ये संभव ही नहीं है। क्या संभव नहीं है? राइटर ने कहा होगा तो क्या आप धार्मिक यात्रा नहीं करोगे धार्मिक तरीके से? जोर से, अरे संभव ही नहीं है। और ऐसा कहते हुए वो गिर गया टेबल के उस पार। क्यों गिर गया? टेबल डामाडोल थी। कैसी टेबल थी? रिकेटी टेबल थी। The table was rickety, wobbling, shake कर रही थी। And he had hysterical laughter. Hysterical मतलब बहुत जोर जोर से हंसना। It was not his style. And anyway his tummy was too big. यद्यपि ये उसका तरीका नहीं था और उसका पेट भी बहुत बड़ा था। His tummy was too big. Tummy मतलब पेट। मोटा था नॉर्बू, लेकिन उसने कहा ये मेरा तरीका नहीं कि मैं प्रोस्ट्रेट करूं और लेटने के लिए मतलब शारीरिक रूप से फिट होना चाहिए, फिर चढ़ाई करना है, लेटे लेटे प्रोस्ट्रेट करते हुए जाना। और तो जैसे ही राइटर ने उससे जोर से उससे पूछा कि अरे तो तुम क्या प्रोस्ट्रेट नहीं करोगे, जोर से हंसा और टेबल को उसने हिस्टीरिकल लाफ्टर में थोड़ा सा मारा, जिससे कोलैप्स कर गया, वो गिर गया। मोटा था, वजन से भी गिर गया। और उन्होंने कहा अरे इम्पॉसिबल, अरे वो तो मैं करूँगा ही नहीं। एंड यद्यपि उसका ऐसा तरीका नहीं था, इट वो उसने कहा कि भैया ये मेरा तरीका नहीं है, and anyway my tummy is also too big, मेरा उसका पेट भी बहुत बड़ा है, संभव नहीं है। And so I understand that need for explaining these words and their use is important here. So let's look at some of these words. Ducking back. कहाँ पे ये चर्चा हुई थी, ये शब्द कहाँ आया था? Where did he duck back? The lady who had promised the writer that, uh, who had told the writer that you must have a leather coat with you, sheep coat, to face the winter. She ducks into her tent. Duck करना मतलब ऐसा झुक के जाना। और डक का मतलब ये भी होता है एक बॉल आ रही है अचानक या एक पत्थर आ रहा है, उसको बचाने के लिए मैं जो थोड़ा हिलता हूँ तो मैं डक कर रहा हूँ। मैंने क्या किया? डक किया और डक करके अपने को आते हुए पत्थर से, आते हुए बुलेट से, आते हुए आ, आ, जो भी चीज़ है उससे अपने को बचाया। So ducking back, ducking back means the lady, the to to go in and come back.
So normally we should duck. Many a time duck का उपयोग एक और है, टू डक द क्वेश्चन. आपने कुछ सवाल पूछा जो थोड़ा सा ऊट पटांग है, मैं उसका जवाब देना नहीं चाहता, या वो एम्बेरसिंग क्वेश्चन है, तो मैं उस प्रश्न को अनदेखा कर देता हूँ। He duck the question, he duck the question, that means प्रश्न को अनदेखा कर देना। लॉन्ग स्लीव्ड, स्लीव मतलब क्या होता है? S L double E V, sleeve. Sleeve मतलब ये बांह। लॉन्ग स्लीव्ड मतलब ये पूरी लंबी shirt. Half sleeve shirt and long sleeve shirt या full sleeve shirt. This is called sleeve, S L E E V. Next word that we come across is clambered. And I told you to clamber means to climb with difficulty. They clambered up the hill. बड़ी कठिनाई से ऊपर चढ़े। They climbed the hill मतलब चढ़े, but they clambered up the hill मतलब कठिनाई से चढ़े। So with difficulty, that is called clambering. Glittering. Glittering मतलब चमकता हुआ। और कैसा चमकता हुआ? टिमटिमाता हुआ, झिलमिलाता हुआ, आंख मिचौनी खेलते टाइप जैसा होता है, उसे हम कहते हैं glittering. In a glittering ceremony master so and so was awarded a certificate. Glittering ceremony मतलब ऐसा शानदार जहां सब चमक दमक थी, ऐसे सेरेमनी में, सेरेमनी माने कार्यक्रम, उसे सर्टिफिकेट दिया गया। The sky is glittering, आकाश चमक रहा है, झिलमिला रहा है। टू ग्लिटर मतलब चमक, चमचमाना। टू ग्लिटर मतलब चमचमाना, तो उससे बना ग्लिटरिंग, चमकता हुआ, शाइनिंग, झिलमिलाता हुआ। Trail means I told you, I saw a trail and followed it. Trail माने एक, एक रास्ता, नैरो रास्ता, खासकर गांव में पगडंडियों को बोलते हैं ट्रेल, हम कह सकते हैं। कई झुग्गी झोपड़ी वाली कहानी, जो मकान होते हैं, समा, झुग्गी झोपड़ी वाला इलाका होता है, वहाँ कुछ रास्ते बने होते हैं जिनके पद चिन्हों से साफ लगता है कि ये रास्ता कहाँ कहाँ कैसा चल रहा है, उसे कहते हैं ट्रेल। सो ट्रेल मीन्स रास्ता। नेक्स्ट is Closed in, then he closed in. Close मतलब बंद, बट टू क्लोज इन मतलब निकट आना। He closed in to me, मेरे निकट आ गया। He close in on me, मेरे और निकट आ गया। सो क्लोज इन मतलब निकट आना, टू क्लोज माने बंद होना। To embrace, E M B R A C E, embrace मतलब आलिंगन करना, स्वीकार करना। Many people embraced Christianity hundreds of years ago. बहुत से लोगों ने क्रिश्चियन धर्म का आलिंगन किया या क्रिश्चियन धर्म का स्वी-, को स्वीकार किया हजारों वर्ष पहले। टू एम्ब्रेस मतलब आलिंगन करना, स्वीकार करना। और एक है एम्बेरस, वो अलग है, दोनों का उच्चारण देखिए। Embarrass, E M B A double R, E M B A double R A double S, embarrass. Embarrass करना मतलब किसी को अजीब स्थिति में डाल देना। You are asking me a question that is embarrassing. आप मेरे से ऐसा सवाल पूछ रहे हो जो मेरे लिए बड़ा, आ, पशुपेश में डालने वाला सवाल है, एम्बेरेसिंग। और ये है एम्ब्रेस। तो एम्ब्रेस मतलब आलिंगन करना, गले लगाना, स्वीकार करना, एक्सेप्ट कर लेना, उसे कहते हैं embrace. Next word that is there in this, daubed with, D A U B E D, daubed with. मैंने आपको बताया था डॉब, डॉब एंड वेटल, घास फूस का मकान। डॉब्ड विथ मतलब पेंटेड विथ, बनाया गया। This house has been daubed with beautiful colours, बड़े सुंदर रंगों से बनाया गया है। To look after, a very very important word. To look माने देखना, आफ्टर माने बाद में, लेकिन एक साथ यदि आए टू लुक आफ्टर तो मतलब देखभाल करना। Who is looking after your parent in the village? आपके पिताजी जो घर में रह रहे हैं, जो गांव में रहते हैं, माँ बाप, उनकी देखभाल कौन कर रहा है? Who is looking after your parents living in village? To look after. I cannot look after so many people. मैं इतने सारे लोगों की देखभाल नहीं कर सकता। तो टू लुक आफ्टर यानी देखभाल करना।
Next is stare, S T A I R और S T A R E, stare. S T A R E, stare is a verb, घूरना, घूर के देखना उसे कहते हैं stare. Why are you staring at me? तुम मुझे घूर के क्यों देख रहे हो? It is not proper to stare at somebody unknown to you. जिसे नहीं जानते किसी अनजाने को घूर के देखना उचित नहीं है, अनुचित है, गैर वाजिब है, नॉट प्रॉपर। वो तो हुआ S T A R E. Another word is S T A I R, stair. Stair मतलब होती सीढ़ी, स्टेयर यानी सीढ़ी। अब स्टेयर और लैडर में क्या अंतर है? लैडर मतलब भी सीढ़ी, तो दोनों सीढ़ियों में अंतर क्या है? दोनों में अंतर यह है कि यद्यपि दोनों ही सीढ़ी के लिए शब्द हैं, लेकिन लैडर जो है वो ऐसी सीढ़ी जिसे एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा सके, जो पोर्टेबल हो। Portable stair can be called ladder, लेकिन स्टेयर जो है उसे एक जगह से दूसरी जगह नहीं ले जाते। स्टेयर यानी पक्की सीढ़ियाँ, और लैडर मतलब ऐसी सीढ़ी जिसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा सके। So this is about it. Next is occasionally. Occasionally मतलब क्या होता है? अकेजन मतलब मौका। We will have a party on some occasion, किसी खास मौके पर पार्टी होगी, तो ये तो एक मीनिंग हो गया। और अकेजनली मतलब जब तब, कभी कभी। अकेजनली मतलब कभी कभी, कभी कभी। He comes to me occasionally, कभी कभी आता है। He does not come to me regularly, he comes to me occasionally. I go to the temple regularly while you go to the temple occasionally. तुम कभी कभी जाते हो लेकिन मैं नियमित रूप से जाता हूँ। Nomads, N O M A D E, nomads मतलब घुमंतु प्रकृति के जो लोग होते हैं उन्हें कहते हैं नोमैड। बंजारा जाति, बंजारा प्रवृत्ति वाले जो लोग एक स्थान से दूसरे स्थान लक्ष्यहीन बैलगाड़ी में घूमते रहते हैं। आपने देखा होगा, आ, बंजारा लोगों को, इनको अंग्रेजी में कहते हैं nomads, N O M A D, N O M A D, nomad. Nomadic nature मतलब बंजारा प्रवृत्ति, घुमंतु प्रवृत्ति जिनमें हो। बंजारा के लिए आपने एक और शब्द सुना होगा, जिप्सी जिन्हें बोलते हैं, जिप्सी। जिप्सी लोग जो थे वो पश्चिमी जगत के बंजारा प्रवृत्ति के लोग, जबकि भारत में बंजारा प्रवृत्ति के लोग सामान्यतः उत्तर भारत में, उत्तर पश्चिम में ज़्यादा पाए जाते हैं। तो जिप्सी, बंजारा, नोमैड्स एक ही शब्द। To swerve means what? Then he swerved to the left. Seeing a car coming in the from the opposite direction, he swerved to left. Swerve करना मतलब तुरंत मुड़ना, अचानक मुड़ना, उसको कहते हैं स्वर्व। उसमें मुड़ना है और अचानक मुड़ना है, ये दो भावनाएं उसमें आती हैं तो उसे कहते हैं swerve. Then he swerved his car on to the left, right? To chase, C H A S E, chase. To chase मतलब पीछा करना। Who were chasing in the story? इस कहानी में कौन चेज कर रहा था? The mastiffs, those massive dogs, Tibetan dogs. They were chasing these people for almost the distance of 100 meters, shoo them away from their territory. So to chase, the police chased the thief. I am chasing that car because it has hit my car. मैं उस कार का पीछा कर रहा हूं क्योंकि उसने मेरी कार को मारा है। I am chasing that car because it has hit my car. To chase. Next word that you have is tribute. Tribute मतलब क्या होता? Recently, our President Ram Nath Kovind ji, he completed 5 years, President of India. And in his farewell, people paid rich tributes to him. On the day of retirement of our President of India, the people paid rich tribute to him. मतलब उन्हें बहुत आ, अच्छे शब्दों में उनके बारे में बोला गया। और एक ट्रिब्यूट का अर्थ होता है भेंट।
गिफ्ट। तो ये दो अर्थ यहाँ देखिए, to pay rich tribute, glowing tribute. Glow मतलब चमकना और ग्लोइंग ट्रिब्यूट मतलब इतना बढ़िया शानदार बोला गया कि उसमें चमक थी। किसी के बारे में ग्लोइंग ट्रिब्यूट पे करना, to pay glowing tribute, to pay rich tribute मतलब बहुत किसी के बारे में बहुत ही अच्छा बोलना। तो स्पेलिंग है tribute. Plateau, P L A T E A U, plateau. Plateau मतलब क्या होता है? पहाड़ी होती है और एक ऊंचाई पर आने के बाद पहाड़ी समतल हो जाती है। समतल क्षेत्र को कहते हैं प्लेट्यू, हिंदी में उसे कहते हैं पठार। High and flat land on the top of any hill और माउंटेन। फ्लैट। कई बार आप देखोगे पहाड़ी में चढ़ते हैं, चढ़ते चले गए, चढ़ते चले गए, आपकी गाड़ी चली जा रही है, घाटियां बन रही हैं बहुत सी पहाड़ियों में चढ़ते हुए, फिर अचानक ऊपर जाने के बाद समतल मैदान जैसी सड़क आ जाती है और फिर उसके बाद नीचे आपकी गाड़ी उतरती है। तो वो जो ऊपर का जो समतल क्षेत्र है उसे पठार कहते हैं और अंग्रेजी में उसे कहते हैं plateau. Next, S O U R, sour. S O U R, sour. उच्चारण देखिए, सार। सार मने खारा, सार मने कड़ुआ। I had a very sour experience during my journey to Punjab. Punjab जाते हुए मुझे एक बड़ा कड़ुआ अनुभव हुआ। एंड this is सार, मतलब खारा, कड़ुआ।